बच्चों, आज कक्षा सात में बीथिका व्याकरण परिचय में बोली, हिंदी साहित्य हिंदी साहित्य प्रकार के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। उससे पहले कि राजभाषा और मातृभाषा के बारे में आपको बता दूँ। मातृभाषा उसे कहते हैं जब कोई बच्चा अपनी माँ या अपने परिवार के परिवेश में उनकी बोली सुनकर जो सीखता है उसे मातृभाषा कहते हैं। जैसे में कि एक पंजाबी बच्चा पंजाब, पंजाबी भाषा में अपनी भाषा को सीखता है। हिंदी भाषा क्षेत्र में जन्म लेने वाले बच्चे का मातृभाषा हिंदी होता है, क्योंकि अब आते हैं राजभाषा। राजभाषा उसे कहते हैं जो देश के अधिकांश सरकारी कार्यालयों और राज कार्य में प्रयोग लाई जाती है, उसे हम राजभाषा कहते हैं। भारत देश का राजभाषा हिंदी है, क्योंकि यह भारतीय संविधान में तीन सौ तैंतालीस के अनुच्छेद के अनुसार चौदह सितंबर चौदह सौ उनचास को हिंदी को भारत की राजभाषा दर्जा प्राप्त हुआ। इसलिए प्रत्येक वर्ष चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। भारत संविधान में हिंदी सहित बाईस भाषाओं की मान्यता प्रदान की गई हैं। ये भाषाएँ हैं असमिया, बांग्ला, बोडो, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, डोगरी, तेलुगु और उर्दू। अब हम लोग बोली किसे कहते हैं उसके बारे में जानेंगे। जो एक विशेष क्षेत्र में स्थानीय लोगों द्वारा बोली जाती है, जिस भाषा का लोग प्रयोग करते हैं, अपने विचारों को आदान प्रदान करते हैं, जिस विचारों, अपने विचारों से लेन देन, विचारों का आदान प्रदान करते हैं, उसे हम बोली कहते हैं। इसका क्षेत्र सीमित होता है। इसमें साहित्य की रचना प्रायः नहीं होती है। अब हिंदी की उपभाषा और बोलियाँ, यह उपभाषा अलग अलग क्षेत्रों में बोले जाते हैं। जैसे कि यह उपभाषाओं को पाँच भागों में विभाजित किया गया है। पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी हिंदी, राजस्थानी हिंदी, पहाड़ी हिंदी। खड़ी बोली, बुंदेली, हरियाणवी, कनौजी पश्चिमी हिंदी कहलाते हैं। पूर्वी हिंदी में अवधी, छत्तीसगढ़ी, बघेली। बिहारी हिंदी में मैथिली, भोजपुरी, मगही। राजस्थानी हिंदी में मारवाड़ी, मालवी, लंबादी, बागड़ी इत्यादि। पहाड़ी हिंदी में जो पहाड़ी क्षेत्र में बोले जाते हैं, गढ़वाली, कुमाऊनी और मंडियावी। हिंदी साहित्य उसे कहते हैं जब प्राचीन काल से विद्वानों और शिक्षाविदों द्वारा अमूल्य विचारों और भावों को, रचनाओं को लिखित रूप में संजो कर रखते रहे हैं, उस ज्ञान के इस संचित कोष को हम साहित्य कहते हैं। साहित्य मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक गद्य साहित्य और दूसरा होते हैं पद साहित्य। गद्य साहित्य में आते हैं चंद्रकांता चंद्रकांता गौ गोदान, चंद्रगुप्त, राग दरबारी, गुनाहों का देवता, आधे अधूरे इत्यादि। पद साहित्य में आते हैं रामचरितमानस, सतसई, साकेत, शिव शिवा बावनी, कामायनी, मधुशाला, यामा इत्यादि। उसी तरह से गद्य साहित्य के प्रमुख साहित्यकार जो हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर राम कुमार वर्मा, डॉक्टर संपूर्णानंद, हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद्र, जयशंकर प्रसाद इत्यादि। पद साहित्य के प्रमुख हिंदी साहित्यकार हैं भूषण, कबीरदास, सूरदास, तुलसीदास, मैथिली शरण गुप्त, सुमित्रानंदन पंत और महादेवी वर्मा। अब हम आपको होमवर्क के रूप में कुछ रिक्त स्थान दे रहे हैं, जिसे कि आपको भरना है। एक भा, डैश भाषा का प्रयोग केवल साक्षर व्यक्ति ही करते हैं। दूसरा, प्रत्येक वर्ष चौदह सितंबर को डैश मनाया जाता है। मारवाड़ी तथा बागड़ी डैश हिंदी के अंतर्गत आते हैं। गीत, दोहा, छंद, चौपाई डैश साहित्य की प्रमुख विधाएँ हैं। भाषा को शुद्ध बोलना, पढ़ना और लिखने लिखने और सिखाने की वाले शास्त्र को डैश कहते हैं। धन्यवाद। सुना दे। अभी।